सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel Career Gyan पर। दोस्तों एक बार फिर हम आपके लिए NHM की एक और नई भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। जी हां दोस्तों, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने एक नया नोटिस फिर से जारी कर दिया है, जिसके तहत वे ANM, GNM, Staff Nurse और भी पद हैं जिनके लिए भर्ती करने जा रहे हैं। बारहवीं पास, डिग्री धारक या फिर डिप्लोमा धारक कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। आकर्षक सैलरी पैकेज आपको यहाँ पर इन पोस्ट के लिए प्रोवाइड कराया जाएगा। ऑल इंडिया की वैकेंसीज हैं, सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट्स भारत के किसी भी राज्य से इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए क्या आपका eligibility criteria होना चाहिए, कितनी यहाँ पर एग्जैक्ट नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं जिनके लिए आपसे आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं, कैसे आप इस भर्ती के ऑफिशियल नोटिस की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप हिंदी में जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। इस वीडियो को अंत तक देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट्स क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस भर्ती की पूरी जानकारी। National Health Mission यानी कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत ये भर्ती निकली है, जहां पर पोस्ट के नाम है ANM, GNM, staff nurse, MTS, cook, technician, pharmacist और भी पद हैं जिनके लिए आपसे आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर 128 है जिन पर आप आवेदन कर सकते हो। सैलरी आपको 5,500 से 19,429 पोस्ट वाइज प्रोवाइड करा दी जाएगी। कौन सी पोस्ट के लिए कितनी सैलरी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी इसकी पूरी डिटेल आपको ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट में प्रोवाइड कराई गई है। क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो बारहवीं पास या फिर डिप्लोमा धारक कैंडिडेट्स या फिर कोई डिग्री धारक कैंडिडेट्स इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा यहाँ पर आपकी मिनिमम 21 साल और मैक्सिमम 35, 45, 50 साल पोस्ट वाइज रखी गई है, जो कि आप नोटिस से भी चेक कर सकते हो। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो कैटेगरी वाइज आप एप्लीकेशन फ़ीस जमा करा सकते हो, जैसे कि जनरल और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए चार सौ रुपये आवेदन शुल्क है। वहीं एससी और एसटी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए मात्र दो सौ रुपये आवेदन शुल्क है, जो कि आप डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से इन फेवर ऑफ जिला स्वास्थ्य समिति साहेबगंज के रूप में जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। ऑफलाइन आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। जॉब लोकेशन है साहेबगंज झारखंड। ऑल इंडिया में आप कहीं से भी आवेदन कर सकते हो। ऑफिशियल वेबसाइट है Sahibganj dot N I C dot in. इस भर्ती पर आप 5 अक्टूबर 2019 तक आवेदन कर सकते हो। इसके बाद आपके एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे।
इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट की पीडीएफ को ओपन करके पूरी डिटेल उसमें से रीड कर सकते हो। ये इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट की पीडीएफ का डायरेक्ट रिसोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती की ऑफिशियल पीडीएफ खुल जाएगी। ये इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट की पीडीएफ है। यहाँ से आप पूरी डिटेल विस्तार पूर्वक वन बाय वन करके रीड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ से आप पोस्ट का नाम आप सीरियल वाइज देख सकते हो कि कौन सी पोस्ट के लिए कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, डिजायर्ड क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की पूरी डिटेल भी आपको कॉलम वाइज प्रोवाइड कराई गई है। पर्टिकुलर पोस्ट के आगे आपको पूरी डिटेल प्रोवाइड कराई गई है। रिम्यूनरेशन यानी कि कितनी सैलरी आपको प्रति माह के रूप में प्रोवाइड कराई जाएगी, ये भी पोस्ट वाइज आपको यहाँ पर डिटेल दी गई है। आयु सीमा की पूरी डिटेल भी आपको यहाँ पर पोस्ट वाइज ही प्रोवाइड कराई गई है कि कितनी मिनिमम आयु सीमा है और कितनी मैक्सिमम आयु सीमा। यहाँ पर पर्टिकुलर पोस्ट की मैक्सिमम आयु सीमा अलग अलग है, जो कि आप यहाँ से ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट में से वन बाय वन करके देख सकते हो। और पूरी डिटेल यहाँ से विस्तार पूर्वक रीड करने के बाद आपको चयन प्रक्रिया की पूरी डिटेल भी यहीं पर प्रोवाइड कराई गई है कि किस प्रक्रिया के तहत आपका चयन यहाँ पर किया जाएगा। ये पूरी डिटेल यहाँ से रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती के लिए ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑफलाइन आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन का परफॉर्मा, जी हाँ दोस्तों, एप्लीकेशन का फॉर्मेट भी आपको इसी एडवर्टाइजमेंट में प्रोवाइड कराया गया है। ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट है, इसके अकॉर्डिंग आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरना है और उसको last date से पहले पहले सबमिट कर देना है। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना पासपोर्ट साइज फोटो फिक्स करना है। उसके बाद आपको पद का नाम यहाँ पर लिखना है कि कौन से पद के लिए आप आवेदन करने जा रहे हो, पद कोड आपको यहाँ पर भरना है। उसके बाद आपको अपना नाम यहाँ पर लिखना है, अपने पिता या फिर पति का नाम आपको यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद जन्म तिथि की पूरी डिटेल यहाँ पर प्रोवाइड करानी है, अपना फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस और स्थायी पता भी आपको यहाँ पर डालना होगा। उसके बाद आपको अपना पत्राचार का पता यहाँ पर डालना होगा। शैक्षणिक योग्यता की पूरी डिटेल आपको इस टेबल के अंदर फिलअप कर देनी है कि कौन सी कक्षा में आपके कितने मार्क्स है और कौन से सन में आपने परीक्षा उत्तीर्ण की है, ये पूरी डिटेल आपको इस टेबल के अंदर भरनी होगी। इसके बाद आप अपना कार्य का अनुभव, यहाँ दोस्तों एक्सपीरियंस की डिटेल इस टेबल में फिलअप कर सकते हो। उसके बाद आपको अपनी श्रेणी बतानी है कि कौन सी श्रेणी से आप बिलोंग करते हो, S C, S T, O B C, general, E T C, जो भी आपकी होगी वो आप यहाँ पर फिलअप कर सकते हो। परीक्षा शुल्क का पूरा विवरण भी आपको यहाँ पर देना होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको यहाँ पर अपनी तिथि भी भरनी है कि कौन सी डेट में आप सबमिट करने जा रहे हो और स्थान आपको यहाँ पर भरना होगा और लास्ट में आपको अपने हस्ताक्षर यहाँ पर कर देने हैं। इस प्रकार से आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को भरकर last date से पहले पहले सबमिट कर सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों अगर अब भी आपके मन में इस भर्ती से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और अंत में दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आपके लिए ऐसी ही बिग गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं।